हुक्काम V S Messrs Young Tech Private Limited. मसला फाइनेंस एक्ट 2018 के तहत आम फ़ोन पर मोबाइल हैंडसेट लेवी का नफाज। Messrs Young Tech Private Limited ने मोबाइल फ़ोन दरामद किए। कलेक्टर कस्टम्स ने फाइनेंस एक्ट 2018 की सेक्शन 10 के तहत उन फ़ोन पर मोबाइल हैंडसेट लेवी लगाई, हालाँकि ये स्मार्टफोन नहीं थे। सेक्शन 10 सिर्फ स्मार्टफोन्स पर लेवी लगाता है, जिसमें एक टेबल है जो ज़ुमरा जात और लेवी की शरहें बताती है। फाइनेंस एक्ट 2022 ने टेबल में तरमीम की, स्मार्टफोन की कैटेगरी की जगह मोबाइल फ़ोन जिसकी सी एंड एफ वैल्यू अमरीकी डॉलर कर दी गई। यंग टेक ने हाई कोर्ट में आम फ़ोन पर लेवी को चैलेंज किया। Supreme Court ने कलेक्टर की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी और हाई कोर्ट के फैसले को बरकरार रखा। अदालत ने फैसला दिया कि सिर्फ सेक्शन 10 की टेबल में तरमीम करके आम फ़ोन पर लेवी नहीं लगाई जा सकती। टैक्स लगाने का इख्तियार चार्जिंग सेक्शन सेशन 10 से आता है, ना कि शरह बताने वाली टेबल से। टेबल सिर्फ इन लेवीज़ के लिए शरहें मुतय्यन कर सकती है जो चार्जिंग सेक्शन के ज़रिए मजाज हैं। इस मामले में सेक्शन 10 आम फ़ोन पर लेवी की इजाज़त नहीं देता था। सेक्शन 10 में तरमीम के बगैर टेबल में तरमीम करके मुख्तलिफ़ किस्म की अशिया पर नई लेवी नहीं बनाई जा सकती। अदालत ने टैक्स कवानीन की तशरीह के लिए कानूनी उसूलों को लागू किया। किसी ऐसे सामान पर लेवी नहीं लगाई जा सकती जिसका चार्जिंग सेक्शन में जिक्र ना हो। टेबल चार्जिंग सेक्शन के दायरे को वसी नहीं कर सकती। ये केस वाज़ेह करता है कि हुकूमत मौजूदा कानून साजी में टेबलों में तरमीम के ज़रिए नए टैक्स नहीं लगा सकती है। लेवी लगाने से पहले चार्जिंग सेक्शन को सराहत इजाज़त देनी चाहिए।